मुंबई पुलिस को आया है राॅकी भाई का काॅल, 30 अप्रैल को होने वाली है Salman Khan के साथ में अनहोनी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका मेरे चैनल bollywood dome पर। पिछले कुछ दिनों से Salman Khan अपनी आने वाली फिल्म किसी का भाई किसी की जान को लेकर चर्चाओं में बने हुए हैं, लेकिन उससे भी ज्यादा वो चर्चाओं में बने हुए हैं उनको मिल रही धमकियों की वजह से। अभी कुछ ही दिनों पहले उनको ईमेल के जरिए धमकी मिली थी, जिसके बाद राजस्थान पुलिस और मुंबई पुलिस ने एक साथ ऑपरेशन करके एक शख्स को गिरफ्तार किया था, जिसने कि वो ईमेल को फॉरवर्ड किया था। उसके बाद अब एक बार फिर से राॅकी भाई के नाम से मुंबई पुलिस के कंट्रोल रूम में फोन आया है, जिसमें यह कहा गया है कि वो 30 अप्रैल को Salman Khan के साथ में वारदात करने वाला है। उसके बाद Salman Khan और उनकी पूरी टीम के साथ साथ मुंबई पुलिस भी चौकन्ना हो गई है। इन्हीं सभी चीजों के बीच में Salman Khan ने अपनी सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए निशान की एसयूवी खरीदी है, जो कि एक बुलेट प्रूफ कार है, जो अभी भारतीय मार्केट में लॉन्च नहीं हुई है, लेकिन उन्होंने इसे विदेश से इंपोर्ट करवाया है। अब इन सब चीजों के बीच में सवाल ये खड़ा होता है कि क्या Lawrence Bishnoi जेल में बैठकर ये सारी चीजें अपने हिसाब से कर रहा है, या फिर Lawrence Bishnoi के नाम का यूज करते हुए बाहर से कुछ लोग इस चीज का फायदा उठा रहे हैं। क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले ही Lawrence Bishnoi ने जेल से ही एक मीडिया हाउस को इंटरव्यू दिया था, जिसमें उसने कहा था कि Salman Khan उसकी जिंदगी का एकमात्र मकसद है। जब तक कि Salman Khan उसके समाज के मंदिर पर जाकर माफी नहीं मांग लेते और उसका समाज Salman Khan को माफ नहीं कर देता, तब तक उसकी जिंदगी का एक ही मकसद है, Salman Khan से काले हिरण की मौत का बदला लेना। तो चलिए हम भी अब जरा विस्तार में जान लेते हैं कि अब क्या नया मामला सामने आया है, जिसमें कि 30 अप्रैल को लेकर एक बड़ा खुलासा किया जा रहा है। बॉलीवुड अभिनेता Salman Khan को एक बार फिर से जान से मारने की धमकी मिली है। मुंबई पुलिस ने सोमवार यानी कि 10 अप्रैल 2023 को इस बात की जानकारी दी है। पुलिस के अनुसार कंट्रोल रूम में एक शख्स ने धमकी भरा कॉल किया था। वह खुद को राजस्थान के जोधपुर का रहने वाला बता रहा था। उसने अपना नाम राॅकी भाई बताया है। कॉल करने वाले ने दावा किया है कि वह 30 अप्रैल को Salman Khan के साथ में वारदात करेगा। अभिनेता को धमकी मिलते ही मुंबई पुलिस अब मामले की जांच में जुट गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Salman Khan ने लगातार मिल रही धमकियों के बीच में नई बुलेट प्रूफ कार भी खरीदी है। यह निशान एसयूवी है जिसे उन्होंने विदेश से इंपोर्ट कराया है। अभी तक यहाँ गाड़ी मार्केट में लॉन्च नहीं हुई है। बता दें कि इससे पहले भी कई बार Salman Khan को जान से मारने की धमकी मिल चुकी है। मार्च 2023 में भी अभिनेता को एक धमकी भरा मेल मिला था, जिसके बाद पुलिस ने उनकी सुरक्षा बढ़ा दी थी। साथ ही में गैंगस्टर Lawrence Bishnoi, गोल्डी बराड़ और रोहित बराड़ के विरुद्ध नई एफआईआर भी दर्ज की थी। बांद्रा पुलिस थाने ने तीनों के खिलाफ में आईपीसी यानी कि भारतीय दंड संहिता की धारा 506 आपराधिक धमकी, 120 बी यानी कि आपराधिक षड्यंत्र और 34 यानी कि समान इरादे से संयुक्त अपराध के तहत मामला दर्ज किया था। धमकी भरा ईमेल मोहित गर्ग के नाम से भेजा गया था। इसमें लिखा था कि गोल्डी भाई को बात करनी है तेरे बॉस यानी कि Salman Khan से। इसके बाद मुंबई पुलिस ने राजस्थान पुलिस के साथ में संयुक्त ऑपरेशन चलाते हुए जोधपुर जिले के लूणी गांव से राम बिश्नोई 21 वर्षीय को गिरफ्तार किया था।
वर्क फ्रंट की बात करें तो 21 अप्रैल को Salman Khan की फिल्म किसी का भाई किसी की जान रिलीज होने वाली है। इस फिल्म में पूजा हेगड़े और शहनाज गिल की मुख्य भूमिका में नजर आएंगी। इसके अलावा Salman Khan टाइगर थ्री में भी दिखाई देंगे। अप्रैल 2024 में शाहरुख के साथ में Salman Khan टाइगर वर्सेस पठान की भी शूटिंग शुरू करने वाले हैं। आपको क्या लगता है कि ये मेल और कॉल सिर्फ Salman Khan को परेशान करने के लिए है या फिर इन सब मेलों का और कॉलों का कुछ मतलब भी निकलता है? क्योंकि हो सकता है कि ये सारी चीज़ें सिर्फ और सिर्फ Salman Khan के नाम से एक सस्ती पब्लिसिटी बटोरने की कोशिश भी हो। जो भी हो आपकी राय कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए मेरे चैनल के साथ।